चलिए देखते हैं इस वक्त आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या है, जानने की कोशिश करते हैं क्या महसूस कर रहे हैं आपके person. Blossoming abundance, number 24, number 3 यहाँ पे आ गया है। Caring connections, 26, hostilities, magician and the mirror. आपके जो पर्सन है ना, वो सीधे रास्ते से नहीं टेढ़े रास्ते से आना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि इस वक्त आपके पर्सन सोच रहे हैं कि आपको अप्रोच करने का और क्या-क्या तरीका हो सकता है, क्या-क्या सही तरीके से वो आपके पास आएँ और आपकी जो जितनी भी नाराज़गी है वो मिटा दें। मुझे ऐसा लगता है कि इस वक्त आपके पर्सन को आप दोनों के कनेक्शन की बहुत ज़्यादा परवाह हो रही है। ऐसा लगता है कि ये पर्सन किसी भी तरीके से, देखिए आग और पानी, ये पर्सन आपका गुस्सा शांत करना चाहते हैं, ये पर्सन आपको समझा देना चाहते हैं कि इनके दिल में आपके लिए कितना ज़्यादा प्यार है। एक तरीके से मुझे लगता है कि ये ओल्ड लव है, बहुत पुराना प्यार है और आपके पर्सन के दिल में ये घर करता जा रहा है और ज़्यादा ही डीप बनता जा रहा है। मुझे लगता है कि ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा इनफाइनाइट अबंडेंट एनर्जी में है, जहाँ पे आप अगर इनको कुछ भी कहोगे, कोई और आपके रिश्ते में आएगा भी, तो मुझे लगता है ये उसे हॉस्टाइल मानकर उसे पूरी तरीके से तबाह कर देंगे। ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन अब ये एक्शन वाली एनर्जी में आ गए हैं, जहाँ पे ये पूरी तरीके से रेडी है हर उस इंसान को, हर उस थर्ड पार्टी को दूर करने के लिए जो आपके कनेक्शन के बीच में आ रहा है। ये पर्सन अच्छी तरीके से जानते हैं कि आप इनके लिए बहुत ज़्यादा केयरिंग थे, आप इनको हर चीज़ में सही रास्ता दिखाते थे, आपने इनको बहुत प्यार दिया है, तो इनका भी फ़र्ज़ बनता है कि आपको ये दोबारा से आके उसी प्यार के साथ गले से लगा ले और आपको अपना बना ले। क्योंकि यहाँ पे देखो ब्लॉसमिंग अबंडेंस और एडजस्टिंग पॉसिबिलिटीज़ है। अगर आप दोनों के फैमिली मेम्बर्स यहाँ पे राज़ी नहीं हैं तो पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है एडजस्टिंग पॉसिबिलिटीज़ से कि ये पर्सन आपको अपना बनाने के लिए हो सकता है कि इसके अलावा कोई दूसरा तरीका भी अपना ले जो कि सही नहीं भी है, पर इस पर्सन को इस समय ऐसा लगता है कि everything is fair in love and war. ठीक है, ब्रोकन हार्ट देखो किस तरीके से आ गया है ब्रोकन हार्ट। साफ है कि ये पर्सन आपके साथ कनेक्शन अपना वापस चाहते हैं, किसी भी हालत में चाहते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। ठीक है, ये पर्सन दोबारा से अब आपके लिए दुखी नहीं होना चाहते, क्योंकि ये आपके साथ हंसना चाहते हैं, आपके साथ खुश होना चाहते हैं। Broken heart door to romance, देखो यही जो आप दोनों का टूटा हुआ दिल ही है आपको दोबारा से एक नई रोमांटिक साइकिल में लेके जाएगा। ऐसा लगता है इस टूटे हुए दिल की वजह से ही आपके पर्सन को एहसास हुआ कि आप इनके लिए कितने इंपॉर्टेंट हो, आप इनके लिए कितने ज़्यादा प्रीशियस हो, आप इनके लिए कितने ज़्यादा यूनिक हो। ओके, एंजल ऑफ स्ट्रेंथ, ऐसा लगता है ये पर्सन ना आ, एक तरीके से स्ट्रेंथ इनको कहाँ से मिल रही है। मुझे लगता है कि आपके प्यार की वजह से इस पर्सन को स्ट्रेंथ मिल रही है आगे बढ़ने की।
वरना तो इस पर्सन को मैं हमेशा डरा हुआ ही महसूस कर रही हूँ। ऐसा लगता है कि ये पर्सन बहुत जल्दी एक्शन नहीं लेते हैं कि जब तक कोई चीज़ हद नहीं हो जाए या पानी सिर से ऊपर ना निकल जाए। पर इस बार ये पर्सन देखो स्पिरिचुअल मैच्योरिटी, इस पर्सन को समझ आ गया है जब से इन्होंने खुद को जाना है, अपने दिल में झांक कर देखा है, तो इनको नज़र आ रहा है कि इनका फ्यूचर, इनकी खुशी आप ही के साथ है। तो आपके लिए खड़ा होना, आपके लिए फ़ाइट करना और आपके लिए आगे की ओर आना ये वर्थ इट होने वाला है, क्योंकि इस पर्सन को खुशी तभी मिलेगी जब ये आपके पास आकर ये अपने प्यार का इजहार आपसे करेंगे और आपको अपना बनाने के लिए ये आपको ऑफ़र ज़रूर करेंगे कुछ ना कुछ। Okay, the third house, your potential to learn something and and your local neighbourhood. देखो ऐसा हो सकता है कि आजकल आसपास के जो लोग हैं जहाँ पे आप रहते हो वहाँ पे आपको अच्छा महसूस नहीं हो रहा, ऐसा लगता है घर शिफ्ट करना है या बहुत डिस्टर्बेंस हो रही है जिसकी वजह से आपको आपकी ग्रोथ में कोई फ़र्क पड़ रही है। और assets, finances, the things that you value, तो कहीं ना कहीं आपकी अड़चन हो रही है, काम में मन नहीं लग रहा है, हो सकता है बहुत नींद आ रही हो, ये सारी चीज़ें हो रही है। एक्चुअली ये इसलिए हो रही है क्योंकि थर्ड और सेकंड हाउस आपका एक्टिवेट हो रखा है। बहुत ज़्यादा हो सकता है टायर्ड फील हो, एग्ज़ाम के लिए हो सकता है तैयारी कर रहे हो, हो सकता है कि खुद पर ध्यान देना चाहते हो लेकिन ध्यान नहीं दे पा रहे हो क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है आसपास। तो इन प्रॉब्लम्स को इग्नोर करके थोड़ा सा साइड में रखिए, क्योंकि स्पिरिचुअल मैच्योरिटी बता रहा है कि इसी टाइम जब आप खुद पर ध्यान दे रहे हो, खुद की प्रॉब्लमों से बहुत ज़्यादा जूझ रहे हो, इसी टाइम आपके रियूनियन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि यहाँ पे लग रहा है कि जैसे ही आपकी नज़र हटी तब वहाँ से एक लव ऑफर ज़रूर आएगा। Okay, the tenth house, your achievements and status in the outside world. देखो जिस तरीके से आप काम कर रहे हो बिना किसी की, मतलब बिना किसी चीज़ से बॉदर हुए आप काम करते ही जा रहे हो इतने डिस्टर्बेंस होने के बाद, तो मुझे लगता है इस चीज़ का फल आपको ज़रूर मिलेगा और एक तरीके से आपको इन चीज़ों के लिए अवार्ड भी मिलेगा। इतनी मुश्किल कंडीशंस के बाद भी आप हार नहीं मान रहे हो, गिव अप नहीं कर रहे हो, तो लव लाइफ में आपका ये रिवॉर्ड आएगा, इस तरीके से आएगा कि जब आप उसे बहुत लीस्ट एक्सपेक्ट कर रहे होगे, जब आप ध्यान नहीं दे रहे होगे। ये रीडिंग कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, आशा करती हूँ अच्छी लगी होगी। जल्दी से लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू वीडियो इसका आपका इंतज़ार कर रही है, देखना ना भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए God bless you and bye bye.